जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज हम लोग बात करेंगे South Africa tour of Pakistan के बारे में। तो इस सीरीज का मैच नंबर फोर होने वाला है जो कि टी ट्वेंटी का सेकेंड मैच है। तो मैं इसी मैच की पूरी कंप्लीट एनालिसिस और प्रेडिक्शन इस कंप्लीट वीडियो में देने वाला हूं, जिसके मदद से आप DREAM TEAM बना पाइएगा और fantasy ऐपों में विन कर पाइएगा। तो पहले ये बात कर लेते हैं आपको इस कंप्लीट वीडियो में क्या मिलने वाला है। तो इस वीडियो में आपको पिच रिपोर्ट मिल जाएगी, पिच कैसा बिहेव करेगा वो पता चल जाएगा, स्टैक्स एंड रिकॉर्ड मिल जाएगा, की प्लेयर आपके लिए इस मैच में कौन रहने वाले, प्रोबेबल कप्तान और वाइस कप्तान कौन रहने वाले, सारा कुछ पता चल जाएगा दोस्तों इस वीडियो में। और वीडियो के अंत में कुल पांच टीम मिल जाएगी, जिसमें से दो टीम एसएल और हेड टू हेड की रहेगी और तीन टीम जीएल की रहेगी दोस्तों। तो पूरा कंप्लीट वीडियो को देखना है बिना स्किप किए हुए। तो चलता हूं दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए पूरे वीडियो में आपको इस मैच की पूरी कहानी बताता हूँ। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, पाकिस्तान वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच में ये सीरीज चल रहा है, सेकेंड टी ट्वेंटी होने वाला है। तीन टी ट्वेंटी का ये सीरीज है दोस्तों। इससे पहले दो टेस्ट हुए हैं, दोनों टेस्ट में शिकस्त दी है पाकिस्तान साउथ अफ्रीका को, और पहला जो टी ट्वेंटी मैच हुआ है उसमें भी पाकिस्तान को ही जीत मिली, साउथ अफ्रीका को हार का सामना करना पड़ा है। इस सीरीज में अभी तक साउथ साउथ अफ्रीका एक भी मैच नहीं जीत पाई है। तो ये मैच आपको तेरह फरवरी को देखने को मिल जाएगा, जो कि आज का ही दिन है। साढ़े छः बजे ये मैच आपको स्टार्ट हो जाएगा, जो कि शाम का टाइम रहेगा इंडियन टाइम पे। तो साढ़े छः बजे आपको अपना टीम उससे पहले लगा लेना पड़ेगा, साढ़े छः बजे ये मैच स्टार्ट हो जाएगा। गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में ये मैच होगा दोस्तों, जो कि पाकिस्तान में स्टेडियम है। यहाँ पे एवरेज स्कोर 165 की रहती है और बैलेंस पिच रहती है। तो यहाँ पे बैलेंस पिच रहती है, इसके कारण आपको बॉलिंग और बैटिंग दोनों पे ध्यान देना पड़ेगा। बैट्समैन और बॉलर दोनों आपको खिलाने पड़ेंगे और ऑलराउंडर भी खिलाने पड़ेंगे। तो perfect कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा आपको अपने टीम के लिए, जिसके लिए बेस्ट ऑप्शन और बेस्ट प्लेयर आपको चुनना पड़ेगा, जो कि मैं आगे बताऊंगा। तो पूरे कंप्लीट वीडियो में बने रहेंगे दोस्तों। तो यहाँ पे पेसर को सपोर्ट सिक्सटी फाइव परसेंट का है और स्पिनर को थर्टी फाइव परसेंट का सपोर्ट है। तो जो आप यहाँ पे बॉलर खिलाएंगे वो सिक्सटी फाइव परसेंट पेसर होने चाहिए, उस इसकी सिक्सटी फाइव परसेंट पेसर होने चाहिए दोस्तों, क्योंकि पेसर बॉलर यहाँ पे ज़्यादा परफॉर्मेंस करते हैं और स्पिनर भी आपके एक दो रहेंगे तो चलेंगे दोस्तों। वेदर क्लियर स्काई रहने वाली और टेम्परेचर 24.0 डिग्री के आसपास टेम्परेचर होने वाला है इस मैच में। टेलीकास्ट ये मैच होगा सोनी टेन वन पे और सोनी टेन वन एच डी पे ये मैच टेलीकास्ट होगा। और अगर स्ट्रीमिंग में देखना चाहते हैं तो आप इसको जियो टीवी में स्ट्रीमिंग में देख सकते हैं दोस्तों, जियो टीवी में। अब बात करते हैं लास्ट सिक्स मैच में क्या रिजल्ट रहा है, इन दोनों के बीच में जो टी ट्वेंटी खेला गया लास्ट सिक्स मैच में उसमें क्या रिजल्ट रहा है। तो साउथ अफ्रीका तीन बार जीती है और पाकिस्तान भी तीन बार जीता। तो देख रहे हैं यहाँ पे आपको जो पहला आप देख रहे हैं मैच, ये इसी सीरीज का है जिसमें टी ट्वेंटी हुआ है पहला मैच, उसमें पाकिस्तान को जीत मिली है। तो यहाँ पे देख रहे हैं सिक्स मतलब फिफ्टी फिफ्टी चांसेस दोनों की है। यहाँ पे रेशियो है जीतने की, मतलब जीतने की रेशियो है फिफ्टी फिफ्टी, तो जीतते आ रही हैं फिफ्टी फिफ्टी रेशियो के साथ, कोई भी जीत सकता है दोस्तों, कांटे की टक्कर होने वाली है। लास्ट थ्री मैचों की रिजल्ट की बात करें तो यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों, दो यहाँ पे इस सीरीज का है दोस्तों, ये लास्ट थ्री मैच जो इन दोनों के बीच में हुआ इसी सीरीज का दो टेस्ट है। तो दोनों टेस्ट में पाकिस्तान को जीत का सामना करना पड़ा है और पाकिस्तान यहाँ पे पहला टेस्ट में भी जीत गया है दोस्तों। तो देख रहे हैं तो तीनों का तीनों मैच यहाँ पे इस सीरीज में पाकिस्तान जीती है। अब बात करते हैं इनकी रिसेंट फॉर्म क्या चल रही है अदर टीमों के साथ। तो अदर टीमों के साथ खेलते हुए देख रहे हैं पाकिस्तान यहाँ पे अभी तक इनको दो लॉस मिला है और चार विन मिला है, देख रहे हैं दोस्तों। और साउथ अफ्रीका को मात्र एक ही विन मिला है और पाँच मैच लगातार ये हारते आ रहे हैं टी ट्वेंटी का। तो इस मैच में थोड़ी सी चांसेस रहेगी दोस्तों, क्योंकि बहुत ही हार के बाद शायद इस मैच में जीत जाए दोस्तों साउथ अफ्रीका। तो मेरे प्रेडिक्शन से आप चलिएगा तो मैच विन चांस यहाँ पे पाकिस्तान की फिफ्टी परसेंट है और यहाँ पे साउथ अफ्रीका के 43 परसेंट है। तो साउथ अफ्रीका यहाँ पे दोस्तों मैच मेरी तरफ से जीतने वाला मेरे प्रेडिक्शन से, और यहाँ पे टॉस पाकिस्तान जीतने वाला। मेरे प्रेडिक्शन से चलिएगा तो आप यहाँ पे साउथ अफ्रीका मैच जीतने वाली है और टॉस पाकिस्तान जीतने वाला। इस मैच में प्रोबेबल Playing 11 क्या रहने वाली है तो वो जान लीजिए दोस्तों। इस पाकिस्तान यहाँ पे पाकिस्तान की Playing 11 रहने वाली है बाबर आजम, हैदर अली, मोहम्मद रिजवान, आसिफ अली, खुलसित शाह, इफ्तिकार अहमद, मोहम्मद नवाज, हसन अली या शाहीन आफरीदी में कोई एक ही खेलेंगे। मुझे लगता है शाहीन आफरीदी ही खेलेंगे। हारिफ सो खेलेंगे, फ़हीम अशरफ और उमर उमान कादिर खेलते हुए इस मैच में आपको दिख जाएंगे। Playing 11 की ये रिकॉर्ड, Playing 11 की ये लिस्ट है दोस्तों। अगर कोई चेंजेस होती है तो आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दिया जाएगा। साउथ अफ्रीका की तरफ से कौन खेलने वाले वो जान लीजिए। तो रिजा हेनरिक्स खेलने वाले हैं, जानेमन मलान खेलने वाले, जे स्मट या जेकब्स में कोई एक ही खेलेंगे दोस्तों। मुझे लगता है जे स्मट्स खेलने वाले हैं इस मैच में, पिछला मैच जेकब्स खेले हैं। हेनरी केज क्लासिन खेल मतलब हेनरी हेनरिस क्लासिन खेलेंगे इसमें, डेविड मिलर रहेंगे, डेविड पीटरसन रहेंगे, एंड्रू फ्लैक्यो रहेंगे आपके, तबीज़ीर शमसी रहेंगे आपके, बेजोन रहेंगे आपके, जूनियर डला रहेंगे और लिथो सिम्पाला आपके इस मैच में खेलते हुए दिख जाएंगे। अगर कोई चेंजेस होती है तो आपको अपडेट कर दी जाएगी टेलीग्राम पे। अब बात करते हैं दोस्तों रिसेंट के जो यहाँ पे आपके Dream11 के पॉइंट दिए हैं, जो प्लेयर आपके लिए टॉप पिक होने वाले इस मैच में और की प्लेयर होने वाले हैं, जो Dream11 पे अच्छा पॉइंट दे रहे हैं, उनके बारे में आप जान लीजिए। जाने मन मलान देख रहे हैं 58 पिछला मैच में ही दिए हैं पॉइंट और 93, 45, 103, 30, 50 देख रहे हैं हर मैचों में ये पॉइंट दे रहे हैं और आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं। तो इनको आप कप्तान और वाइस कप्तान ट्राई कर सकते हैं अपने मैच में, अपने टीमों में, और इनको छोड़ना नहीं दोस्तों, सारे लीग में आपको इनको रखना है। बाबर आजम की बात करें पिछले मैच में दो ही पॉइंट दिलाए हैं, इस मैच में ये जरूर चलेंगे दोस्तों। 98, 60, 86, 12, 73, 105 देख रहे हैं लगातार फॉर्म में है। तो इस पिछला मैच में हालांकि नहीं चले ये, लेकिन इस मैच में जरूर चलेंगे, आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे। वाइस कप्तान और कप्तान के लिए अपने स्मॉल लीग के लिए टीम लीग को सारे लीग में रखना है दोस्तों। मोहम्मद रिजवान पिछला मैच में एक सौ चौंसठ रनों एक सौ चौंसठ पॉइंट दिला है दोस्तों, उससे पहले एक सौ सत्रह, तीस, चौबीस, चौबीस, चौबीस देख रहे हैं, ये भी अच्छा फॉर्म से है, इनको भी आपको रखना है दोस्तों। पिछला मैच में धुआंधार पारी खेले हैं, इनको भी आपको टीम में रखना है और बहुत ही कोई इनको कप्तान और वाइस कप्तान बनाएंगे तो आपको अपने टीम में भी बनाना है दोस्तों, और अपने आपको अपने टीम में इनको हर लीग में रखना है। हेनरी क्लासन की बात करें पिछला मैच में तीस पॉइंट दिला है, उससे पहले टी टू सत्रह, चौंतीस, उनतीस, नब्बे, सत्ताईस, तो ये भी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहने वाले दोस्तों। विकेट कीपर के ऑप्शन में रहेंगे, पीछे से भी पॉइंट दिलाएंगे दोस्तों और आपके बैटिंग से भी पॉइंट दिलाएंगे, तो इनको आपको रखना है और हो सके तो वाइस कप्तान और कप्तान बना के रखना है। अब बात करते हैं मोहम्मद नवाज, तो पिछला मैच में ये थर्टी वन पॉइंट दिलाए, उससे पहले पचास, सत्ताईस, अट्ठारह, पैंसठ, अट्ठाईस, तो देख रहे हैं ये भी अच्छा फॉर्म से गुजर रहे हैं, लेकिन उतने बड़े नहीं कि जिनको कप्तान और वाइस कप्तान बनाया जाकर ट्राई करना चाहेंगे तो ग्रैंड लीग में इनको वाइस कप्तान और कप्तान ट्राई करिएगा, स्मॉल लीग में नहीं दोस्तों, लेकिन ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं। अब बात करते हैं शाहीन अफरीदी, तो पिछला मैच में दो ही पॉइंट दिला है, उससे पहले पचास, दो, छियासठ, उन्नीस, बावन तो ये भी पॉइंट देते हैं दोस्तों। अगर इनको ट्राई करना होगा तो ट्राई कर सकते हैं अपने स्मॉल लीग में, लेकिन अगर कप्तान ट्राई करना होगा तो ग्रैंड लीग में ट्राई करिएगा, स्मॉल लीग में नहीं दोस्तों। तबरेज शमसी की बात करें तो इकतीस पॉइंट पिछला मैच में दिए हैं, दो, तिरासी, सत्ताईस, उनचालीस, आठ, तो ये भी पॉइंट देते हैं दोस्तों। इनको भी आप कप्तान ट्राई कर सकते हैं अपने ग्रैंड लीग के टीम में, स्मॉल लीग के टीम में नहीं, इनको सारे लीगों में आपको रखना है दोस्तों। एंड्रो फ्लाक्यू की बात करें तो इकहत्तर, सत्ताईस, छब्बीस, छियालीस, छिहत्तर, तेरह, तो ये भी पॉइंट देते आ रहे हैं दोस्तों। ये भी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं, आपके ऑलराउंडर के ऑप्शन में दिख जाएंगे और बेस्ट ऑप्शन है दोस्तों। ये बॉलिंग भी अच्छा करते हैं और बैटिंग भी अच्छा करते हैं, तो इनको रखना है दोस्तों अपने टीमों में और कप्तान और वाइस कप्तान में ट्राई कर सकते हैं, स्मॉल लीग में, ग्रैंड लीग में, सारे लीग में ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। ये बेस्ट ऑप्शन आपके लिए रहेंगे। फ़हीम फ़हीम अशरफ की बात करें तो दोस्तों तो ये 27 पॉइंट पिछला मैच में दिए हैं और 83, 35, तिरपन, उनचालीस, ये भी बहुत ही बढ़िया पॉइंट देते आ रहे हैं। ये भी बेस्ट ऑप्शन आपके रहने वाले हैं दोस्तों। आपको ये ऑलराउंडर के सेक्शन में दिख जाएंगे, इनको सारे लीगों में आपको रखना और हो सके तो कप्तान और वाइस कप्तान में बना के रखना अपने टीमों में, स्मॉल लीग से लेकर ग्रैंड लीग के टीमों तक में दोस्तों। ये भी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहने वाले। ये चलिए पिछला मैच में थर्टी नाइन पॉइंट दिलाए हैं दोस्तों, उससे पहले भी ये पॉइंट दिलाए हैं, देख रहे हैं बारह, बिरासी, सोलह, चौदह, तो ये भी अच्छा पॉइंट दिला रहे हैं, आप इनको भी रख सकते हैं। लेकिन कप्तान और वाइस कप्तान नहीं ट्राई करना, अगर ट्राई करना चाहेंगे तो ग्रैंड लीग में ट्राई करिएगा, स्मॉल लीग में नहीं दोस्तों। लेकिन इनको आप हर एक लीग में रख सकते हैं। अब बात करते हैं हेनरिकेस की, रेजा हेनरिकेट्स तो पिछला मैच में 82 पॉइंट दिला है, ये भी बहुत ही अच्छा फॉर्म से गुजर रहे हैं दोस्तों। उनतीस, उन्नीस, अड़तीस, उन्नीस, संतानवे ये भी पॉइंट दिलाते हैं दोस्तों। इनको भी आपको रखना है अपने टीम में और हो सके तो कप्तान और वाइस कप्तान ट्राई कर सकते हैं अपने ग्रैंड लीग के टीम में, स्मॉल लीग के टीम ने। तो ये मेरे दोस्तों मेरे तरफ से टॉप पिक है, इस मैच में टॉप पिक रहने वाली है। ये सारे प्लेयर आपके टॉप पिक रहने वाले हैं, तो इनको आप ट्राई कर सकते हैं। और जे स्मट्स दोस्तों इस मैच में की प्लेयर होने वाले हैं। जे स्मट्स को अगर आप, आप अगर खेलते हैं तो उनको कप्तान बनाकर ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, वो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकते हैं और आपको ग्रैंड लीग जिता सकते हैं। मेरे तरफ से दोस्तों वो की प्लेयर होने वाले हैं। अब बात करते हैं टॉप आपके कप्तान और ऑप्शन और वाइस कप्तान के ऑप्शन इस मैच में कौन रहने वाले हैं। तो कप्तान के ऑप्शन में बाबर आजम, हेनरी हेनरिक्स क्लासेन, फ़हीम अशरफ और मोहम्मद रिजवान आपके कप्तान और वाइस कप्तान का ऑप्शन रहने वाले हैं इस मैच में। और वाइस कप्तान में एंड्रियो फ्लैक्यो, जानेमन मलान और तबरेज शमसी आपके इस मैच में रहने वाले वाइस कप्तान के ऑप्शन दोस्तों। तो ये पूरी कंप्लीट एनालिसिस थी दोस्तों और स्टैक्स एंड रिकॉर्ड था। होप करता हूँ आपको पूरी समझ में आएगी स्टैक्स एंड रिकॉर्ड। तो अगर समझ में आएगी तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा। अब चलता हूँ दोस्तों, जो मैं पाँच टीम बना के रखा हूँ जो आपको जल्दी से दिखा देता हूँ। पाँच टीम मेरी है दोस्तों, उसको मैं पहले से बना के रखा हूँ। दो एस की है और तीन जी की है, जो एस वाली है आपको स्मॉल लीग में भी काम करेगी। तो जल्दी से मैं दिखा देता हूँ टीम दोस्तों, जो कि मैं पाँच टीम बना के रखा हूँ। मेरी पहली टीम है दोस्तों जो कि आपको एस में लगानी है और हेड टू हेड में लगानी है। अगर यहाँ पे चेंजेस करना चाहेंगे तो क्लासिन को यहाँ पे वाइस कप्तान बनाकर बाबर आजम को कप्तान बना सकते हैं, जिससे आपको फायदा हो जाएगा। और नहीं तो वाइस कप्तान यहाँ पे जानेमन मलान को भी बना सकते हैं, जिससे आपको फायदा हो जाएगा दोस्तों। तो ये मेरी पहली टीम है जिसको आपको हेड टू हेड और एसएल में लगानी है। अब चलते हैं दूसरी टीम की तरफ दोस्तों। ये मेरी दूसरी टीम है जहाँ पे मैंने फ्लैक्यू को कप्तान बनाया है। आप उल्टा भी कर सकते हैं, रिजवान को कप्तान बना सकते हैं और वाइस कप्तान यहाँ फ्लैक्यू को बना सकते हैं, और नहीं तो एज यूजुअल सेम टीम से जा सकते हैं, आपको फायदा हो जाएगा। तो ये मेरी दूसरी टीम है जो कि एसएल और हेड टू हेड में लगानी है दोस्तों। अब चलते हैं ग्रैंड लीग की टीम की तरफ। तो ये स्पेशली ग्रैंड लीग के लिए डिजाइन है दोस्तों। देख रहे हैं मैंने यहाँ पे पाकिस्तान को फेवर करते हुए टीम बनाया है और वाइस कप्तान मैंने कादिर को बनाया है और जानेमान मना को कप्तान बनाया है। अगर चेंजेस करना चाहेंगे तो कर सकते हैं और नहीं तो एज यूजुअल सेम टीम से चले जाइएगा, आपको फायदा हो जाएगा। तो ये मेरी तीसरी टीम है जो कि आपको जीएल में काम करने वाली है दोस्तों। अब चलते हैं चौथी टीम की तरफ। ये भी दोस्तों स्पेशली जीएल की टीम है। यहाँ पे मैंने देख रहा है कि यहाँ पे मैंने साउथ अफ्रीका को फेवर करते हुए टीम बनाया है और यहाँ पे मैंने कप्तान देख रहे बॉलर को बनाया, बी फॉर्च्यून को बनाया और टी तबरेज़ शम्सी को बनाया। अगर चेंजेस करना चाहेंगे आप तो यहाँ पे वाइस कप्तान एम नवाज भी हो सकते हैं, लेकिन अगर बहुत ही रिस्की हो जाएंगे। और एक यहाँ पे आपके रेजा हेनरी केस और डेविड मिलर भी है, तो दो ऑप्शन यहाँ भी है दोस्तों। अगर आपको चेंजेस करने का मन है तो कर सकते हैं और नहीं तो एज यूजुअल सेम टीम से जा सकते हैं दोस्तों। तो ये मेरी चौथी टीम है जो कि जीएल की टीम है। अब चलता है दोस्तों पांचवी टीम की तरफ, वो भी मेरी जीएल की ही टीम है दोस्तों। मैंने यहाँ पे डाला को बनाया, अगर चेंजेस करना चाहेंगे तो कर सकते हैं दोस्तों, आपको फायदा हो जाएगा। मैंने यहाँ पे डाला को वाइस कप्तान बनाया, अगर चेंजेस करना चाहेंगे तो कर सकते हैं। ये भी पाकिस्तान फेवर टीम है दोस्तों, पाकिस्तान बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है इस लीग में, इसलिए मैंने फेवर करके बनाया है। लेकिन मुझे मेरे हिसाब से साउथ अफ्रीका इस मैच को जीतने वाली है दोस्तों। अगर आपको जो लगता है आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं कौन इस मैच को जीतने वाले हैं। तो आपके लिए दोस्तों ये वीडियो में पूरा था दोस्तों। अब चलता हूँ वीडियो को यहाँ पे खत्म करता हूँ। ये मेरी पांच टीम थे, अगर इसमें कोई चेंजेस होती तो आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दिया जाएगा फाइनल टीम टॉस के बाद, तो वहाँ जरूर ज्वाइन हो जाएगा दोस्तों। हमारे टेलीग्राम ग्रुप से नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम ग्रुप का चैनल का लिंक होगा, वहाँ जाकर आप जरूर ज्वाइन हो जाएंगे दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।